आज हम बनाने जा रहे हैं मोरायो या samak ke chawal, जो कि vrat में खाए जाते हैं। ये मोरायो के कई नाम होते हैं, जैसे samak ke chawal, bhagar, mordhan और भी कई नाम होते हैं। ये sabudana के लिए बहुत ही अच्छा सब्सटीट्यूट है, क्योंकि इसमें स्टार्च की मात्रा कम होती है और protein और fiber ज़्यादा होता है, और इसी वजह से ये diabetic friendly भी है। So welcome everyone to my channel the Messy Kitchen. तो यहाँ मैंने एक cup मोरायो लिया है। इसे इंग्लिश में barnyard millets कहते हैं और महाराष्ट्र में इसे bhagar, mordhan, नॉर्थ में इसे samak ke chawal कहते हैं। हालांकि ये चावल नहीं है। इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू बहुत हाई होती है क्योंकि इसमें protein और fiber काफ़ी मात्रा में होता है। तो आइए हम इसे पहले अच्छे से धो लेंगे और फिर बारीक छलनी से छान लेंगे, क्योंकि ये ग्रेन बहुत ही महीन होता है। तो ये देखिए, मैंने इसे धो के छान लिया है। मैंने इसको दो बार धोया था। आप देख सकते हैं पहली बार में थोड़ा सा गंदला पानी निकला है, दो सेकंड टाइम काफ़ी साफ निकला है। तो ये ग्रेन होने की वजह से इसे धोना बहुत ज़रूरी है। तो आइए अब हम इसे साइड में रख देते हैं। यहाँ मैंने एक आलू लिया है, ये नया आलू है, उसका छिलका बहुत ही पतला है, इसलिए मैं इसे छीलूंगी नहीं। वैसे भी आलू के छिलके में भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं, तो कोशिश करें कि इसे बिना छीले ही खाएं यदि आप खा सकते हो तो। तो इसे हम छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। ये मोरायों के साथ या bhagar mordhan के साथ ये आलू बहुत ही बढ़िया लगता है। साथ ही मैंने दो हरी मिर्चें ली हैं, एक लंबी वाली है जो कम तीखी है, एक छोटी है जो ज़्यादा तीखी है। सो दोनों का मिश्रण मिला के अच्छा हो जाएगा। यदि आप ज़्यादा तीखा पसंद नहीं करते हैं तो आप मिर्ची कम कर सकते हैं, या चाहे तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो आइए एक कढ़ाई में हम olive oil गरम कर लेते हैं। मैं इसे आज olive oil में बनाने वाली हूँ। ऑलिव भी एक फल ही होता है। आप चाहें तो इसे घी में बना सकते हैं या जो भी फैट चाहे आप यूज़ कर सकते हैं। Olive oil के साथ ही साथ मैं एक छोटा सा टुकड़ा butter भी डाल रही हूँ, जो कि फ्लेवर के लिए है। Butter से हमेशा फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। यदि आपको कोई परेशानी न हो और आप कोलेस्ट्रॉल वगैरह वॉश नहीं करते हो तो आप सारी डिश butter में या घी में बनाएं, बहुत बढ़िया स्वाद आएगा। लेकिन यदि आप वीगन डाइट फॉलो करते हैं तो फिर butter ना डालें, सिर्फ oil में ही बना लें। तो अब इसमें मैंने एक चम्मच जीरा डाला है। जीरे को हम तड़कने देंगे। जब जीरा अच्छे से फूल जाए, उसकी खुशबू आ जाए और तड़कने लग जाए तो हम इसमें हरी मिर्ची और आलू डाल के हमें इसे फ्राई करना है। तो इस ग्रेन को कई अलग नामों से जाना जाता है। इसे मोरायो, सामो, samak ke chawal, bhagar, mordhan, vrat ke chawal आदि नामों से जाना जाता है। आप किस नाम से जानते हैं मुझे ज़रूर बताएं। अब ये आलू को हमने थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डाल के और ढक के पकने के लिए रख देंगे। करीब पाँच मिनट में आलू पक जाएंगे। इसी बीच हम अब अपनी चटनी भी बना लेंगे जो इस vrat ke chawal के साथ सर्व होती है।
तो हरी चटनी के लिए हमें चाहिए एक tablespoon भुने हुए और छिले हुए मूंगफली के दाने। साथ ही चाहिए एक हरी मिर्च कटी हुई, एक या दो हरी मिर्च जिस हिसाब से आपको तीखा चाहिए। एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक मुट्ठी भर ताज़ी हरी धनिया, साथ ही नमक और आधा नींबू खटास के लिए। अब इसको हम महीन पीस लेंगे, यदि ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी डाल देंगे। ये देखिए हमारी चटनी एकदम महीन पिस गई है, इसे अब हम बोल में निकाल लेते हैं। यदि किसी वजह से आपकी चटनी बहुत तीखी हो जाए तो आप इसमें थोड़ा सा दही मिला दें, साथ ही थोड़ा सा नमक और चीनी भी मिला दें। तो ये खट्टी मीठी तीखी चटनी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है इस vrat ke chawal के साथ। तो आइए हम अपने आलूओं की तरफ चलते हैं। आलू देखिए पक चुके हैं। अब हम इसमें धोए हुए अपने vrat ke chawal या samak ke chawal डाल देंगे। ये मैंने एक कप अब samak ke chawal लिए थे, आपको याद होगा। तो इसमें हम दो कप पानी डालेंगे। इसमें थोड़ा सा और नमक भी डाल देते हैं। या, याद रहे हमने पहले आलू में भी थोड़ा सा नमक डाला था, तो उसी हिसाब से हम नमक डालेंगे। साथ ही थोड़ी सी चीनी और एक kokam डाल देते हैं हम। ये kokam खटाई के लिए होता है, तो ये खट्टा मीठा बड़ा स्वादिष्ट बनता है। लेकिन आपके पास kokam ना हो तो आप नींबू डाल दें। अब मैं इसमें उबलता हुआ पानी डाल रही हूँ। हमेशा इस कुकिंग करते समय उबलता हुआ या गर्म पानी ही यूज़ करना चाहिए, वरना फिर हमारी डिश का टेम्परेचर लो हो जाता है ठंडा पानी डालने से और फिर पकने में ज़्यादा टाइम लगता है। अब देखिए इसमें उबाल आ चुका है। हम इसे ढक के पंद्रह मिनट के लिए एकदम लो हीट पे पका लेंगे। ये बहुत जल्दी पक जाता है। तो आइए अब, अब हम अपने vrat ke chawal सर्व कर लेते हैं। इसके लिए हमने कुटे हुए मूंगफली के दाने ऊपर से डाले हैं, साथ ही हरा धनिया, ताज़ा ताज़ा हरा धनिया, चटनी और दही के साथ हम इसे सर्व करेंगे। साथ ही दो खजूर भी रख लेते हैं साथ में मिठास के लिए। आप यदि चाहें तो मूंगफली दाने अंदर भी पकते समय डाल सकते हैं। तो आप किसी भी vrat के लिए ये रेसिपी ज़रूर बनाएं और मुझे बताएं आपको कैसी लगी। तो इसी तरह जुड़े रहें हमारे साथ और सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम जल्दी ही मिलेंगे किसी सिंपल और इजी रेसिपी के साथ।